अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को मेरी तरफ से। आज का जो मेरा टॉपिक है वो डीवर्मिंग के ऊपर है। कबूतरों को जो हम डीवर्मिंग करते हैं, यानी कि पेट के कीड़ों की दवाई देते हैं, वो कैसे देनी चाहिए और कौन से ऐसे अवामिल हैं अगर हम उनको इस्तेमाल करें तो पेट में कीड़े नहीं बनते या कम से कम बनेंगे और इसको आप, इससे आपको फ़ायदा होगा। ठीक है, डीवर्मिंग में हम बात करेंगे पेट में जो परिंदों के पेट में कीड़े बनते हैं वो डिफरेंट तरह के होते हैं। ठीक है, राउंड वर्म होते हैं, टेप वर्म होते हैं, इसी तरह मुख्तलिफ अकसाम होती है जो कीड़े बनते हैं। ठीक है, इनको ख़त्म करना ज़रूरी होता है, नहीं तो ये होता है हमारा बर्ड जो है वो जो खुराक लेता है, जो खाता पीता है, वो उसके जिस्म में नहीं लगता और उल्टा कबूतर कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। अच्छी से अच्छी खुराक देते हो लेकिन आपका कबूतर सेहत नहीं पकड़ता। ठीक है, तो इसके लिए जो हमें कबूतरों को कम अज़ कम जो है ना एक साल के अंदर कम अज़ कम तीन दफ़ा डिवर्म लाजमी करना चाहिए। हर चार माह के बाद एक दफ़ा डिवर्मिंग कर दो और साल में तकरीबन तीन दफ़ा आपको डिवर्म करना पड़ता है अपने बर्ड्स को। जब हम डिवर्म करते हैं मुख्तलिफ दवाइयों के साथ तो कभी कभी ऐसा होता है कि जब मेडिसिन हम इस्तेमाल करते हैं तो कुछ कीड़े पेट में मरते हैं और कुछ बाहर आ जाते हैं और कुछ कबूतरों से बाहर नहीं निकलते। तो अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि डिवर्मिंग हमने कर दी फ़लाँ दवाई से, लेकिन पेट से कोई कीड़ा बाहर नहीं आया, इसका मतलब है डिवर्मिंग ठीक तरीके से नहीं हुई। तो इसमें एक चीज़ बताऊं कि ये रिसर्च है और ये जदीद मतलब इस टाइम के ऊपर जो रिसर्च है वो ये है कि जो दवाइयाँ बनाई जाती हैं इसमें अक्सर दवाइयाँ ऐसी हैं जिसमें ये होता है कि जो कीड़ा है वो पेट के अंदर मर जाता है, लेकिन वो बाहर इसलिए नहीं आता कि वही कीड़ा एज अ प्रोटीन बन के उस कबूतर की आंतों में इस्तेमाल हो जाता है, वो उस बर्ड्स के जिस्म में एज अ प्रोटीन इस्तेमाल होता है। इसलिए अक्सर आपको नहीं नज़र आता कीड़ा बाहर निकला हुआ, तो आप कहते हो कि डिवर्मिंग ठीक तरीके से नहीं हुई, आप दूसरी दफ़ा तीसरी दफ़ा फिर देने की कोशिश करते हो। तो सिर्फ आपको बताना चाहूँगा कि ये ऐसा होता है कि अक्सर जो कीड़े हैं वो मर के बाहर आते हैं लेकिन अक्सर नहीं बाहर आ सकते, तो इसमें टेंशन की बात नहीं है। जब आपने रिकमेंडेड डोज अपने बर्ड्स को दे दी, जो रिकमेंड है आपको वो आपने दे दी और आपने तसल्ली कर ली, तो फिर आप उस चीज़ पे एतबार किया करो और आप छोड़ दिया करो, उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह जो है ना वो चीज़ फ़र्क पड़ता है और जो कीड़े हैं वो आहिस्ता आहिस्ता मर जाते हैं। कुछ कीड़े एक से दो दिन में बाहर आ जाते हैं, कुछ को टाइम लगता है मर के बाहर निकलने में और अक्सर ऐसा होता है वो बाहर नहीं आते। तो इसलिए जो है इसमें मतलब कोई टेंशन की बात नहीं है, परेशानी की बात नहीं है। अब बात आती है कि डिवर्म किन चीज़ों से करना चाहिए। ठीक है, अल्बेंडाजोल एक फार्मूला है, एक साल्ट का नाम है। इसके बीच में कोई भी ऐसी मेडिसिन है जो मार्केट से आपको मिल जाए, ठीक है, इसमें एक ऑक्साफेक्स है और जेंटल है। इसी तरह आपको कोई भी प्रोडक्ट मिल जाए जिसमें फार्मूला अल्बेंडाजोल के नाम से हो और वो परिंदों के लिए सूटेबल हो तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, मिकदार वही जो रिकमेंडेड होगी, उससे ऊपर आपने नहीं जाना। तो मैं अभी सिर्फ दो चीज़ों का बताऊंगा क्योंकि मैं खुद ऑक्साफेक्स से डिवर्मिंग करता हूँ और मुझे ऑक्साफेक्स पे बहुत आ, मतलब एतबार है और ऑक्साफेक्स पे मुझे भरोसा है और मैं इसी से जो है ना डिवर्मिंग करता हूँ। तो मैं इन दो चीज़ों का आपको बताऊंगा, एक ऑक्साफेक्स और एक जेंटल का। ऑक्साफेक्स को आपने क्या करना है, तकरीबन एक से दो लीटर पानी लेना है, उसके अंदर आपने पाँच एम एल ऑक्साफेक्स को इस्तेमाल करना है और बीच में एक से दो चम्मच चीनी का इस्तेमाल करके आपने ये एक से दो लीटर पानी में मिक्स करके बना लेना है, ठीक है। ये जो एक लीटर या दो लीटर पानी में आपका जो ऑक्साफेक्स तैयार हुई है, ये अब आपने अपने कबूतरों को देना है, ठीक हो गया। इसके अलावा जो दूसरी चीज़ है वो जेंटल है, उसको भी इसी तरह बनाना है कि पाँच एम एल जेंटल को, ठीक है, उसमें एक लीटर पानी या दो लीटर पानी में इस्तेमाल करना है, प्लस एक से दो चम्मच चीनी के इस्तेमाल कर लेने हैं, मीठा इस्तेमाल लाजमी करना है और इसी तरह बना के आपने बर्ड्स को डिवर्म करना है। अब बात आती है कि डिवर्म किस टाइम पे करना चाहिए, ठीक है। अगर आप टेम्परेचर है शदीद गर्म, जैसे आजकल जून जुलाई आ रहा है और आगे जुलाई में लोगों ने कबूतरों की परपट्टी करनी है अक्टूबर के लिए, और उस टाइम पे जब आप परपट्टी करोगे, ज़ाहिर बात है अक्सर लोग जो है ना परपट्टी से पहले जो है वो डिवर्म करते हैं, तो इसलिए जो है आपको ये चाहिए कि अभी गर्मी भी है तो आपने सख्त गर्मी में डिवर्मिंग सुबह के टाइम नहीं करनी, ठीक है। याद रखिए कभी भी शदीद टेम्परेचर में या शदीद सर्दी हो या शदीद गर्मी हो, ऐसा टेम्परेचर जो बहुत थ्रेशोल्ड लेवल पे हो, बहुत शदीद टेम्परेचर हो, उस टेम्परेचर में आप डिवर्मिंग नहीं कर सकते, आपको नुकसान होता है। इसके लिए आपको वेट करना पड़ता है टेम्परेचर के ठीक होने का। तो तरीका क्या, तरीकाकार क्या है, अगर आपने डिवर्मिंग करनी है, जैसे अभी जून है और जुलाई में आप करोगे, तो आपने शाम का टाइम इंतखाब करना है। वो टाइम जब शाम को पाँच छः बजे के बाद जब मौसम ठंडा हो जाता है और गर्मी की शिद्दत भी कम हो जाती है और टेम्परेचर भी नॉर्मल हो जाता है और काफ़ी नीचे आ जाता है, तो ऐसे टाइम पे आप डिवर्मिंग कर सकते हो। तो रिजल्ट ये होगा कि बेहतर तरीके से डिवर्मिंग होगी और परिंदा भी आपका स्ट्रेस में नहीं जाएगा। तो शाम के टाइम आपने डिवर्मिंग करनी है, दाने के बाद जो पानी दोगे उसमें ये मेडिसिन मिक्स कर लेनी है और एक से दो लीटर पानी बना के आपने परिंदों को देना है। अगर तीस चालीस परिंदे हैं तो उस हिसाब से ये एक से दो लीटर पानी में आप दे सकते हो, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये कि जब आपने फ़र्स्ट टाइम कबूतरों को दाना देना है शाम के टाइम, तो कोशिश कर लो कि वो दाना बॉयल दाना होना चाहिए, यानी कि अगर आप बाजरा यूज़ कर रहे हो, गंदम, कोई एक चीज़ यूज़ करनी चाहिए और आपने उसको हल्का सा चूल्हे पे आंच पे रख के बॉयल कर लेना है। जिसका तरीका मैंने पहले भी एक बाजरे वाली वीडियो में डिटेल से बताया कि आप उस दाने को हल्का बॉयल कर लो, हल्का सा पका लो ताकि वो थोड़ा नरम हो जाए, फिर उसको ड्राई करके उसके बाद शाम को आपने ये दाना इस्तेमाल करना है और इसके बाद आपने कबूतरों को डिवर्म कर देना है, ठीक है। डिवर्मिंग होगी। असल बात यहाँ से स्टार्ट होती है, डिवर्मिंग तो सब कर लेते हैं, लेकिन मेन चीज़ क्या होती है कि कबूतर को वापस उसके पाँव पे खड़ा करना। यहाँ से एक मेन जो फनकारी है वो ये होती है कि कबूतर को डिवर्म तो कर लेना, लेकिन उसके बाद दोबारा अपने पाँव पे खड़ा करना। आपने देखा होगा बहुत से लोग डिवर्म करते हैं और डिवर्मिंग के बाद उनके अक्सर कबूतरों में, खुडों में वायरस अटैक कर जाता है। दो से तीन दिन कबूतर डिस्टर्ब होता है, और कबूतर खा, खाना पीना कम कर देता है या डाइजेस्टिव सिस्टम बिगड़ जाता है और ऊपर से जो है ना हम ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जो हमें नुकसान देती हैं और दो से तीन दिन कबूतर खुल के दाना नहीं खाएगा या डाइजेस्टिव सिस्टम बिगड़ जाएगा और साथ ही ऊपर से वायरस का अटैक हो जाएगा। आप ये अक्सर देखोगे और अक्सर लोगों के साथ ऐसा होता है, वो डिवर्मिंग के बाद शिकायत करते हैं कि हमारे कबूतरों के पर ख़राब होना शुरू हो गए, आगे जो परपट्टी में पर सारे जल गए, ख़राब हो गए, सूखना शुरू हो गए, या वो कहेंगे जी हमारे वायरस का अटैक होगा तो डिवर्मिंग से, तो ये इशू आपको देखने को मिलेंगे। तो इसलिए जो है ना मेरा यहाँ से मेन बात यहाँ से स्टार्ट होती है कि अब आपने वापस कबूतरों को पाँव पे कैसे खड़ा करना है। नंबर वन, मैंने आपको बताया जिस दिन डिवर्मिंग करनी है उस दिन शाम के दाना जो है वो थोड़ा बाजरा या गंदम यूज़ कर रहे हो। कोशिश ये करें कि आप ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दाना नहीं देना। दो से तीन दिन कबूतरों को ना ज़्यादा मिक्स दाना देना है, ना देसी के घी के बोरे देने, ना ऐसी स्ट्रॉन्ग चीज़ें देनी है। आपने लाइट चीज़ें देनी है, वो चीज़ें जिससे बर्ड्स का डाइजेस्टिव सिस्टम स्मूथली वर्क करे। क्योंकि देखिए आप एक तरफ डिवर्म कर रहे हो और कबूतर के मैदे के साथ या डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ छेड़छाड़ी कर रहे हो, अब उसके मैदे पे इसका असर होगा, उसके हाजमे पे इसका असर होगा। इसलिए आपको हल्की चीज़ें, वो चीज़ें जो जल्दी हज़म हो जाएँ, वो चीज़ों का इस्तेमाल करना है दो से तीन दिन, जो कबूतरों के लिए ईजी आराम से डाइजेस्ट हो जाए। ठीक है, शाम के दाने के बाद जो बाजरा इस्तेमाल करेंगे वो बॉयल बाजरा या गंदम यूज़ करें तो बॉयल करके वो इस्तेमाल करनी है। इसके बाद आपने पानी के अंदर आपने डिवर्मिंग के लिए जो मेडिसिन है, अगर ऑक्साफेक्स है तो मैं उसको रिकमेंड करूँगा, आपने ऑक्साफेक्स इस्तेमाल कर लेनी है। और उसके बाद ठीक है आपने उस कबूतरों को छोड़ देना है। अगर यही मौसम है सर्दियों में, सर्दियों में आपने सुबह के टाइम डिवर्मिंग करनी है, सुबह के टाइम सात आठ बजे मौसम अच्छा होता है उस टाइम डिवर्मिंग करनी है और सारा दिन आपने बर्ड्स पे नज़र रखनी है। और उसके बाद जो है आप कबूतरों को सादा पानी रखी रखोगे आगे और कबूतरों पे नज़र रखनी है और देखते रहना कि कबूतरों की कंडीशन कैसी है। कोई एक दो परिंदे ऐसे निकल आएंगे जो डिस्टर्ब हो जाएंगे। कभी कभी डिवर्मिंग से एक से दो परिंदे ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, उनको आप नज़र रखोगे, उन पर दाना खाया नहीं खाया तो जो ट्रीटमेंट है वो करोगे, इंशाल्लाह वो कबूतर जल्दी ठीक हो जाएंगे। तो गर्मियों में आपने अब डिवर्मिंग कर दी, उसके बाद आपने नेक्स्ट डे मॉर्निंग क्या करना है, अपने बर्ड्स को ताज़ा साफ़ पानी का इस्तेमाल कराना है और साथ में रोटी के बोरों का इस्तेमाल करना है। खुश्क बोरे देने, किसी किस्म का ऑयल, चिकनाई या कोई मक्खन या किसी किस्म की चीज़ नहीं देनी। अक्सर लोग डिवर्म करने के फ़ौरन बाद अगले दिन या उस दिन या दो तीन दिन देसी घी के बोरों को एतबार करते हैं कि देसी घी के बोरे दें क्योंकि कबूतरों को ना हमने डिवर्मिंग किया तो ज़रा उनको सेहत अच्छी होगी। यहाँ पे वो गलती क्या करते हैं, एक तो आपने उसका मैदा डिस्टर्ब कर दिया, दूसरा उसके ऊपर से आपने देसी घी के बोरे देने से क्या होगा, कबूतर को मोशन लग जाएंगे, वो पहले से ज़्यादा पानी वाली बीठे करेगा और ज़्यादा हीट में आ जाएगा और ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएगा और ऐसे बर्ड ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। इसलिए आपने सादे बोरे सुबह के टाइम देने हैं और उस दिन शाम को आपने वही बाजरा या गंदम कोई एक चीज़ आपने ये दोनों मिक्स करके आपने बॉयल करके इस्तेमाल करनी है। ठीक है, ये नेक्स्ट डे आ गया। इसके अगले दिन एक ही दिन सुबह फिर रोटी के बोरे, दो से तीन दिन सुबह रोटी के बोरे दें और शाम को दाना, चाहे दूसरे दिन तीसरे दिन जाके जो बाजरा यूज़ करते हो या गंदम उसको बेशक बॉयल ना करो, बस पहले शाम को और अगले दिन शाम को दो दफ़ा आप बॉयल करके दे दो बाजरा और रोटी के बोरे तीन दिन कम से कम दो।
ये तीन दिन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसमें कबूतर वापस पाँव पे खड़ा हो जाता है। और नेक्स्ट ये होता है कि दो तीन दिन आपने बर्ड्स को नहीं उड़ाना, जब तक आपने डिवर्मिंग की और तीन दिन कम अज़ कम या चार दिन तक आपने इस बर्ड्स को परवाज़ में नहीं डालना, इससे फड़के नहीं लेनी, इसको उड़ाना नहीं है, क्योंकि आपका परिंदा ज़ाया हो जाएगा, क्योंकि आपने उसके अंदर एक डिस्टर्बेंस पैदा की थी और उसकी वजह से आपका परिंदा जो है ना उसका स्टमक सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा, आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो रहा है, क्योंकि आपने जब डिवर्मिंग की तो कबूतर का जिस्म एक दफ़ा नहीं चढ़ता है, ठीक है, कीड़े भी ख़त्म होते हैं, थोड़ा बॉडी से उसका थोड़ा स्टमक भी डिस्टर्ब होता है और कबूतर थोड़ा सा डिस्टर्बेंस में आता है, इसलिए दो तीन दिन नहीं उड़ाना। अगर कबूतर उड़ाना जल्दी शुरू कर दोगे तो आप देखोगे अक्सर आपके कबूतर पुराने दो दो साल तीन तीन साल कबूतर होंगे, मगर ऊपर से नहीं आएंगे। आप सोचोगे क्या हुआ, शिकार हो गए, लेकिन हकीकत ये होगी कि वो डिवर्मिंग की वजह से डिस्टर्ब थे, ऊपर से आपने परवाज़ ली और वो बाहर गिर गए। इसलिए अपने परिंदों की सेहत का ख्याल रखना है और इस तरीके से आपने डिवर्मिंग करनी है। ये जो डिवर्मिंग आप करोगे मेडिसिन के थ्रू, ठीक है, लाजमी बात है इसका साइड इफेक्ट बर्ड्स के ऊपर लाजमी आता है। अगर आप कहो नहीं साइड इफेक्ट साइड इफेक्ट्स होते हैं जेंटल के भी और ऑक्साफेक्स के भी। इनसे होगा क्या कि कभी कभी आपके बर्ड्स का स्टमक डिस्टर्ब हो जाएगा, उसके बॉडी पे अक्सर जो ऐसा होता है कि उसके बाद नेक्स्ट सीज़न में जो कबूतरों के पर निकलते हैं, अक्सर परों में ख़राबी आना शुरू हो जाती है, पर बेजान निकलते हैं, उनमें ताकत नहीं होती। ये तब होता है या तो दवाई ओवरडोज यूज़ करो, ठीक है, या इन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स में होता है। दूसरी तरफ बात करना चाहूँगा कि देसी तरीक़ाकार की तरफ मैं आना चाहूँगा कि क्या हम डिवर्मिंग देसी तरीक़ों से भी कर सकते हैं। ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं, ऐसे बहुत सी जड़ी बूटियाँ हैं जिससे डिवर्मिंग लोग करते हैं और बहुत से ऐसे लोग पंजाब में जो डिवर्मिंग ही देसी तरीक़ाकार से करते हैं। तो मैं चंद चीज़ों का जिक्र करूँगा और आपके इस्तेमाल में लाऊंगा। अगर आप उनका इस्तेमाल करते हो तो इंशाल्लाह आपके बर्ड्स नेचुरल तरीके से डिवर्म होंगे और जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और इंशाल्लाह जो है ना बेहतरी आएगी, इसमें साइड इफ़ेक्ट आने के कोई चांसेस नहीं है। नंबर वन, अगर आप अपने बर्ड्स को अजवाइन का पानी इस्तेमाल कराओ, ठीक है, अजवाइन इस तरह कर लो कि दो चम्मच अजवाइन लेके एक लीटर पानी में डाल के आपने उसको रात सारी पानी में भिगो देना है और अगले दिन सुबह आपने उस पानी को बॉयल करके एक दफ़ा हल्का अच्छे तरीके से बॉयल करके उतार लो। अभी जो पानी बनेगा, ये पानी आप अपने कबूतरों को अगर जब कभी आपका प्लान हो डिवर्म करने का तो आप दो दिन या तीन दिन, ठीक है, आप सुबह शाम इस्तेमाल करोगे। कबूतरों के पीने के पानी में एक कप ये पानी सुबह इस्तेमाल करा दोगे, एक कप शाम को, ठीक है, एक पूरा दिन में दो दफ़ा करोगे तो इंशाल्लाह उनके पेट से कीड़े मरना शुरू हो जाएंगे। और नेक्स्ट दूसरे दिन फिर ये बात रिपीट करनी है, सिर्फ दो दिन आपने ये देना है और इन दौरान कबूतरों को बाहर नहीं निकालना, खुडों में ही रखना है। तो इंशाल्लाह आपके जो बर्ड्स हैं, ठीक है, उनके पेट से कीड़े वो ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। ये अजवाइन भी पेट के कीड़ों को ख़त्म करती है। नंबर टू, आपने कलौंजी का पानी बना के कबूतरों को दे सकते हो। अगर आप कबूतरों के पीने वाले पानी में कलौंजी का इस्तेमाल कर लो, या इसी तरीके से आप कलौंजी को पानी में भिगो के रात सारी भिगो रखो, सुबह उसको बॉयल कर लो, उससे जो पानी बनेगा, ठीक है, उसी पानी को आप इसी तरह एक कप पानी सुबह और एक कप पानी शाम को दे सकते हो, और दो दिन भी दो या तीन दिन दो, आपके कबूतरों के पेट के कीड़े ख़त्म हो जाएंगे। तो ये दूसरी चीज़ है जो पेट के कीड़ों को ख़त्म करती है। तीसरी चीज़ ये है कि लहसुन का पानी बनाओ। अगर आप लहसुन का पानी बना के कबूतरों में इस्तेमाल करते हो तो उससे भी पेट के कीड़े ख़त्म हो जाते हैं। लहसुन जो है, अगर आप उसका इस्तेमाल कबूतरबाजी में करते रहोगे, हफ्ते में एक दफ़ा या दो दफ़ा, ठीक है, एक दफ़ा या दो दफ़ा आप कबूतरों के पीने के पानी में लहसुन की तुड़ियाँ जो है वो इस्तेमाल कराओ, तो इंशाल्लाह आपके कबूतरों में सारा साल अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपके कबूतरों के पेट में कीड़े नहीं बनते। लहसुन एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरिया है, जरासीमों को ख़त्म करता है और ये जिस्म को पाक साफ भी करता है। तो इसका इस्तेमाल करने से भी आपके कबूतरों के पेट में कीड़े नहीं बनेंगे। चौथी चीज़ ये है कि जो नीम के पत्ते होते हैं, अगर आप नीम के पत्तों का रस बनाओ और उसको कबूतरों के लिए इस्तेमाल करो, अगर उसका पानी बना के कबूतरों का इस्तेमाल करो तो वो भी कबूतरों के पेट से कीड़े ख़त्म कर देता है। तो ये तीन चार चीज़ें जो देसी हैं मैंने आपको बताई, आप इनमें से कोई भी इस्तेमाल करो तो कबूतरों के पेट के कीड़े ख़त्म किए जा सकते हैं। ये तरीकाकार देसी तरीकाकार और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और कोई नुकसान नहीं है। तो ये जो आज का टॉपिक डिवर्मिंग के ऊपर था, उम्मीद है आपको डिवर्मिंग के बारे में थोड़ी सी बात समझ आई होगी और डिवर्म कैसे करना चाहिए और किस तरह कबूतर को वापस पाँव पे खड़ा करना चाहिए और टेम्परेचर को क्या रखना चाहिए, और इस दौरान ना तो ज़्यादा गर्म खुराकें, ना मिक्स दाना और ना देसी घी के इस्तेमाल दो से तीन दिन, और बहुत स्ट्रॉन्ग खुराक देने की ज़रूरत नहीं है। आपने लाइट चीज़ों का इस्तेमाल करना है और कबूतरों के डाइजेस्टिव सिस्टम को वापस बहाल करना है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, वो जो कीड़े कबूतरों के पेट से निकलेंगे खुडों के बीच में, तो आपने खुडों को अच्छे तरीके से सफाई करनी है। और खुडों की सफाई इसलिए ज़रूरी है कि खुडों में जो गंदगी, जो जरासीम बनेगा वो आप साफ़ कर देना, क्योंकि कबूतर अक्सर जो है जगह जगह मुंह मारते हैं, इसलिए जो है ना ये आपको सफाई भी करनी है, क्योंकि कीड़े निकलेंगे, कुछ निकलेंगे कुछ नहीं निकलेंगे, लेकिन जो कीड़े निकलेंगे कबूतरों के जिस्मों से तो आपने एक दिन के बाद या दो दिन के बाद लाजमी सफाई करनी है। और ये सफाई भी आपने, ये भी डिवर्मिंग का हिस्सा है, उसमें भी आपने खुडों को एंड में साफ़ लाजमी करना है। और हो सके तो अगले दिन कबूतरों को अच्छे तरीके से एक दफ़ा उनको नहलाई दे दें ताकि कबूतर अच्छे तरीके से बाथ ले लें, नहा के साफ़ सुथरे हो जाए, तो इंशाल्लाह कबूतर जो है ना आपके सेहतमंद और तंदुरुस्त हो जाएंगे और कबूतर जल्दी रिकवर होगा। और आपको इस तरह अगर डिवर्म करोगे तो आपके कबूतरों का की सेहत भी अच्छी रहेगी। उम्मीद है आपको ये टॉपिक पसंद आया होगा। बहुत शुक्रिया सब दोस्तों को। अल्लाह हाफिज़।